Hello everyone, this is Rupesh Mishra and I welcome you all to your channel that is MathVath. देखिए, न्यूमेरिकल एनालिसिस की लास्ट वीडियो में हम लोगों ने अपने से आई थिंक सिक्स चैप्टर या सेवन चैप्टर है ये, न्यूमेरिकल डिफरेंशिएशन एंड इंटीग्रेशन, इसके कुछ रूल्स पढ़े थे which were Newton's Cotes quadrature formula, और उसी में एन की वैल्यू वन टू थ्री और सिक्स रख करके हम लोगों ने सेपरेटली uh, कुछ वैल्यूज़ निकाली थी, in which the first one was trapezoidal rule, second one was Simpson one third, third one was Simpson three eighth and fourth one was Weddle rule and fifth was error in quadrature formula. Okay, उसमें कुछ वेरिएशन था दैट uh, जो हम लोगों ने एन की वैल्यू वन टू थ्री सिक्स ऐसे करके पुट कर दिया था, तो उन्हें आप एक बारी वेरिएट कर लेना। मैंने टेलीग्राम पे डाल दिया है कि वो वन टू थ्री फोर तो वो ठीक है, वो पार्ट होते हैं इंटीग्रेशंस को हमें उतने स्टेप्स में तोड़ना होता है। वो अलग अलग जो फॉर्मूलेज बने हैं वो न्यूटन कोटेज फॉर्मूले से, क्वाड्रेचर फॉर्मूले से ही बने थे, जिसमें हम लोग को एन की वैल्यू वन टू थ्री और सिक्स यानी इतने ही सेपरेशंस में, इतने स्टेप साइज़ में उनको तोड़ना था। तो वहाँ सब जगह एन कर लीजिएगा, हालांकि मैंने एडिट कर दिया है और उसे चैनल पे डाल दिया है टेलीग्राम पे, एक बार उसे करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। अब उन्हीं पे बेस्ड हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, देखिए, इवेल्युएट जीरो टू वन इंटीग्रेशन है ये। तो अगर MCQ शॉर्ट फॉर्म में करना है आपको तो इसका आंसर तो आप फटाक से बता सकते हैं with the help of class twelfth definite integration property. Integration इसका सिंपल टेन इनवर्स एक्स हो जाएगा, उसमें वैल्यू आप रखेंगे टेन इनवर्स एक्स है, आपको अपर लोअर लिमिट रखना है, अपर I one रखा आपने तो पाई बाई फोर हो गया, और ज़ीरो की वैल्यू तो ज़ीरो ही होती, तो पाई बाई फोर आ गया आपका, ठीक है। तो अगर पाई बाई फोर में आंसर होगा तो you can just you know tick the answer with the help of this property. तो वो तो mcq में हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अभी हम लोग जब mcq करेंगे तो ऐसे कई सारे हम लोग प्रीलिमिनरी कॉन्सेप्ट्स को, प्री कॉन्सेप्ट्स को यूज़ करके हम लोग आंसर को टिक करेंगे। But this is the chance in which we are going to learn about the descriptive mathematics. Descriptive इसलिए भी पढ़ना बहुत ज़रूरी हो जाता है आप लोगों के लिए कि आप लोगों में से काफ़ी लोग मास्टर्स करेंगे, मास्टर्स करेंगे तो मास्टर्स का थोड़ा सा ज्ञान आपको याद है ना, मास्टर्स के लिए क्या होगा, डिस्क्रिप्टिव लेवल पे होगा सारा का सारा एग्ज़ाम, है ना। तो बीएससी में ठीक है, आप उसे बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस ना करो तो कम से कम एक बार उसे पढ़ो तो, है ना। तो पढ़ना ज़रूरी है, डिस्क्रिप्टिव पढ़ने से ही mcq की नॉलेज आपको हो पाएगी, यानी शॉर्ट ट्रिक आ पाएगी आपको समझ में मेरी बात।
ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन को करते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से, ये सारे के सारे सिंपल ही क्वेश्चंस हैं, ज़्यादा कुछ इसमें लेना देना नहीं है। क्वेश्चन को दो तरीके से करना है, Simpson's 1/3 रूल जिसमें एच की वैल्यू वन बाई फोर और Simpson's 3/8 रूल जिसमें एच की वैल्यू वन बाई सिक्स लेनी है। एंड हमें पाई की वैल्यू अप्रॉक्स वैल्यू भी इसमें से फाइंड आउट करनी है, वो ऑटोमेटिक आएगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए करते हैं। यहाँ पे अपने को अगर देखा जाए, लेट कर लें, एफ एक्स जो है वो हमारा one upon one plus x square है, इंटीग्रेंट जिसे बोलते हैं, जिसे हमें इंटीग्रेट करना है। और एक्स की वैल्यू अगर देखी जाए तो शुरुआत ज़ीरो से करनी है, वन तक जानी है, तो ब्रेक कितने पे करना है, स्टेप साइज उसका one by four, one by four करके जाना है। तो हम एक्स की वैल्यू क्या लेंगे, स्टार्ट होगी ज़ीरो से, वन बाई फोर ऐड कीजिए, वन बाई फोर आ जाएगा ज़ीरो में, वन बाई फोर में वन बाई फोर ऐड करेंगे टू बाई फोर आ जाएगा, फिर वन बाई फोर ऐड करेंगे थ्री बाई फोर हो जाएगा, फिर वन बाई फोर ऐड करेंगे तो वन हो जाएगा, मतलब वन तक पहुंच गए। तो कितनी बार, एक दो तीन चार, चार बार तोड़ना पड़ गया, मतलब अपने आप वन तक पहुंचने में हमको इतना काम करना पड़ा। एक्स की कितनी वैल्यूज़ है, one two three four five, इन सब पे हम एफ एक्स भी निकाल लेंगे। ठीक, तो चलिए इसके लिए एक हमें टेबल का सहारा लेना पड़ेगा। चलिए देखते हैं। देखिए जो हमारी वैल्यूज़ है उनको हम एक्स नॉट एक्स वन करके लिखते चले जाते हैं। ठीक है, एक्स नॉट हो गया, दूसरी वैल्यू अपनी एक्स वन जो कि वन बाई फोर है, है ना, वन बाई फोर लिख दीजिए। एक्स टू, एक्स टू कितना था, टू बाई फोर यानी वन बाई टू कह सकते हैं, चलो कोई बात नहीं, वन बाई टू लिख देते हैं यहाँ पे। एक्स थ्री कितना था, एक्स थ्री अपना एक रह गया क्या, two three four five, one two three four, एक सेकेंड, एक स्लॉट रहेगा, ठीक है, बना देते हैं उसको। एक्स थ्री जो हमारा है वो थ्री बाई फोर आया था, ठीक, और एक स्लॉट मैं यहाँ पे और बना दे रहा हूँ। एक्स फोर जो आया था वो सीधे सीधे वन आ गया था, ठीक। अब इनमें जो हमारा फंक्शन क्या था, फंक्शन था one upon one plus x square. तो चलिए धीरे धीरे करके हम लोग वैल्यू रखते हैं और उनकी वैल्यू लिखते हैं। ज़ीरो रखिए यहाँ पे, ज़ीरो रखेंगे तो सिंपल सा वन आ जाएगा, है ना। इसे हम why not बोलेंगे। एक्स नॉट पे क्या आता है, why not आता है, ठीक। एक्स वन पे क्या आता है, वाई वन आता है, तो वाई वन लिख लीजिए। वैल्यू रखेंगे आप वन बाई फोर तो हो जाएगा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन यहाँ पे वन सेवनटीन और सिक्सटीन अपॉन सेवनटीन हो जाएगा, सिक्सटीन अपॉन सेवनटीन। ऐसे आप वाई थ्री निकालेंगे यहीं पे पुट करके, you will get zero point eight. Y four निकालेंगे आप, you will get zero point six four. And Y five निकालेंगे आप, वाई फाइव अगर निकालेंगे तो आपको आएगा is equal to zero point five, यानी वन बाई टू आएगा एक तरीके से, ठीक। इसे सॉल्व नहीं किया, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन परफेक्टली डिविजिबल नहीं होगा, ठीक, कोई बात नहीं है, इसको मैं हटा रहा हूँ। चलिए अब फॉर्मूला यूज़ करते हैं हम लोग, तो अपना यूज़ कर लेते हैं फॉर्मूला अपना Simpson 1/3। फर्स्ट पॉइंट हमारा क्या है जो अपने को यूज़ करना है, देखिए यूज फर्स्ट पॉइंट अपना, using Simpson one third, Simpson's one third rule, Simpson's one third rule use करें तो ज़ीरो से one, one upon one plus x square d x is equal to, formula क्या था Simpson's 1/3 का, एच अपॉन थ्री, और ब्रैकेट में मैंने बताया था कि, अ, why not और वाई एन एक साथ लिख देते, तो वाई एन कितना है, चार ही तो है, वाई फोर मैक्सिमम, और प्लस आपको फोर टाइम्स करना है कि, किसका, ऑड टर्म्स का, और टू टाइम्स करना है इवन टर्म्स का, ठीक है। तो कितने ऑड टर्म्स पढ़ेंगे एक्स नॉट से एक्स फोर तक, वाई वन पड़ेगा, वाई थ्री पड़ेगा, ठीक। और इवन टर्म्स वाई टू और वाई फोर, वाई फोर पहले लिखा जा चुका है तो वाई फोर नहीं लिखा जाएगा। तो ये आपका फॉर्मूला बन गया। मैंने ऐसे याद कराया था, ऐसे याद भी करना है आपको। अब इसमें सबकी वैल्यूज़ आपको रखनी है और सॉल्व कर लेना है। तो रखिए भाई value is equal to H की वैल्यू थी वन बाई फोर, तो ये हो जाएगा वन अपॉइंट ट्वेल्व, क्योंकि बाहर थ्री भी था ना। वैल्यू रखिए one plus zero point five bracket में हो गया वन की मतलब why not की वैल्यू और वाई फोर की वैल्यू इतनी थी, और आपको फोर टाइम्स करना है sixteen upon seventeen plus zero point six four का, ठीक। आप इसको अगर, अ, साइंटिफिक कैलकुलेटर से करेंगे तो फटाफट से हो जाएगा two times zero point eight, ठीक है। सॉल्व कर लेंगे इसको पूरा, मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ। You will get zero point seven eight five three nine two one five six, ठीक है। पाँच से छः डिजिट्स तक जब कुछ नहीं बोलता तो इतना कम से कम लिख देना चाहिए। पाँच से छः, मैंने बहुत ज़्यादा लिख दिया है ना, एग्जैक्टली ज़्यादा ही लिख दिया, बहुत ज़्यादा हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए हमें क्या करना है, पाई, अ, ये अगर हम इंटीग्रेट करते तो इंटीग्रेट करने के बाद अगर डायरेक्ट इसे इंटीग्रेट करते तो, अ, टेन इनवर्स, जैसे मैंने बताया था स्टार्टिंग में, इसने बोला ना पाई की वैल्यू भी बताओ, तो अगर इसको हम यहाँ कॉपी कर दे, ठीक, इसकी वैल्यू कितनी बनी थी, पाई बाई फोर बनी थी ना, is equal to इतना आया था। अब अगर हमें बोला उसने पाई की वैल्यू निकालो, तो हमने क्या किया, पाई यही रहने दिया, फोर का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दिया। तो फोर, फोर का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन आप करेंगे उस वैल्यू पे तो क्या मिलेगा, ऑलमोस्ट में मान लेते क्योंकि भाई ये इरेशनल नंबर है तो ऑलमोस्ट इक्वल बनेगा। तो ये three point one four one five six एट सिक्स लगभग इतना आएगा। तो बोला पाई की वैल्यू बताइए, आप दोनों जो फॉर्मूले हैं दोनों केसेस में बताने हैं आपको पाई की वैल्यू कितनी आ रही लगभग। लगभग ठीक आ रही है, यही तो होती है पाई की वैल्यू, है ना। चलिए थ्री एट्थ रूल देख लेते हैं। हमें नई टेबल बनानी पड़ेगी थ्री एट्थ के लिए, क्योंकि उसमें हम लोग को इंटरवल को एच के अकॉर्डिंग, एच की वैल्यू वहाँ पे वन बाई सिक्स दे रखी है ना, तो उस हिसाब से हम लोग को ब्रेक करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं। तो चलिए लिख लीजिए थोड़ा सा पहले तो फंक्शन तो हमारा वही है, f x is equal to one upon one plus x square, ठीक है। एक्स की वैल्यू देखिए क्या क्या होगी। एक्स की वैल्यू सबसे पहले जीरो है, फिर आप वन बाई सिक्स ऐड करोगे क्योंकि उसमें एच की वैल्यू वन बाई सिक्स दे रखी है, फिर वन बाई सिक्स ऐड करोगे तो two by six, three by six, four by six, five by six और सिक्स बाई सिक्स जैसे करोगे यहीं पे आ जाएगा हमारा वन, है ना, ये हमारा आ जाएगा वन। अब इसके आगे तो बढ़ना नहीं है, वन ही तक जाना है, ठीक है। अब बनाते हैं हम लोग टेबल। चलिए देखिए यहाँ पे बिल्कुल वैसे बनाएंगे। सबसे पहली वैल्यू होगी अपनी ज़ीरो, ज़ीरो उठा के रखेंगे तो, तो वन ही आ जाएगा फिलहाल। फिर रखेंगे हम कितना, एक्स की value one by six, one by six रखेंगे, सॉल्व करेंगे तो thirty six by thirty seven आ जाएगा, ठीक। फिर आएगा टू बाई सिक्स यानी वन बाई थ्री रखेंगे एक तरीके से, टू बाई सिक्स रखेंगे यानी वन बाई थ्री रखेंगे, टू बाई सिक्स यानी वन बाई थ्री रखेंगे तो क्या मिलेगा नाइन बाई टेन। फिर थ्री बाई सिक्स यानी वन बाई टू रखेंगे तो क्या मिलेगा फोर बाई फाइव। फिर फोर बाई सिक्स यानी टू बाई थ्री रखेंगे, ठीक, अरे कैंसिल कर लिया मैंने, ठीक है, तो नाइन बाई थर्टीन मिलेगा। उसके बाद फाइव बाई सिक्स रखेंगे तो हमें thirty six by sixty one मिलेगा। उसके बाद वन रखेंगे, रख लो वन, तो वन बाई टू मिलेगा, सिंपल। अब इसे क्या करें, फॉर्मूले में रख लें, है ना, लिख लीजिए, लिख लीजिए using three eight formula of Simpson, using Simpson's three eighth formula. क्या होता है formula, zero to one, three eighth आएगा इसमें, जानते हो, आपको याद दिलाया था कुछ इसी तरीके से। One plus x square d x is equal to three h by eight, three by eight तो होगा ही क्योंकि इसका फॉर्मूले का नाम भी इन्होंने इसी वे रखा है, थ्री एट्थ, है ना, थ्री एट्थ रूल।
ठीक है, ब्रैकेट के अंदर आ जाइए, why not और वाई एन तो ऐड होता ही है सारे फॉर्मूलेज में जितने जिसमें था सब में, खाली लास्ट में वेडल्स में थोड़ा सा हल्का सा वेरिएशन था। अ, तो यहाँ पे why not plus कौन सा वाई, ये कितने हैं, y naught y one y two y three y four y five y six, y six तक है, तो वाई सिक्स why not और वाई एन इतना हो गया, है ना। इसमें हमें बताया था कि थ्री का मल्टीपल था और टू का मल्टीपल था, ठीक। कैसे बताया था, थ्री का मल्टीपल जब कर रहे थे तो दो स्टार्टिंग से लिखते थे और फिर एक को छोड़ते थे, मतलब y one plus y two, फिर वाई थ्री को छोड़ेंगे, y four plus y five, फिर वाई सिक्स को छोड़ेंगे, वाई सिक्स को छोड़ेंगे क्या, वो पहले से लिखा हुआ है, और जो जो छूटा हुआ है वो, वो टू के साथ रहता है, तो थ्री छूटा है, एक ही थ्री छूटा है, उसका सिक्स छूटता तो सिक्स तो पहले से लिखा हुआ है। तो ये हमारा थ्री एट्थ रूल है, याद करने का तरीका यही बताया था, ठीक है। अब आप सारी वैल्यूज़ रख लेंगे, सारी वैल्यूज़ आप रखेंगे, पुट करेंगे एंड आफ्टर सॉल्व करेंगे उसे, सॉल्व करके मुझे बताएंगे आंसर कि कितना आया आपको, ठीक है। वन प्लस why not और वाई सिक्स तो हमारा इतना आया था, प्लस थ्री टाइम्स करना था किसका किसका, thirty six by thirty seven, nine by ten, nine by thirteen plus thirty six by sixty one और plus two times y three, y three कितना था फोर अपॉन फाइव। इसे सॉल्व करेंगे and after solving you will give us the answer zero point seven eight five three nine five eight, ठीक, ये हमारा आंसर आ जाएगा। और इस केस में भी अगर आप, अ, पाई की वैल्यू निकालोगे, अगर हम लिखें तो ये पाई बाई फोर के इक्वल आता, मतलब लेफ्ट साइड में इंटीग्रेशन को सॉल्व करते तो पाई की वैल्यू ऑलमोस्ट कितनी आती, फोर का मल्टीप्लाई करने के बाद three point one four one five eight three, ठीक है। तो ये आंसर हमारे दोनों केसेस में आ जाते हैं। बात क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ और क्वेश्चंस पे चलते हैं, जैसे कि क्वेश्चन के टाइप एकदम क्लियर हो जाए आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए ऐसे क्वेश्चन में जैसे बोला ना पाई की वैल्यू बताइए, स्पेशली एक अलग से क्वेश्चन डाल दिया इसमें। तो ऐसे जितने भी इंटीग्रेशंस होंगे जिनके आपको डायरेक्ट इंटीग्रेशन जैसे क्लास ट्वेल्थ वाले तरीके से आते होंगे, इंटीग्रेट करने के बाद जो भी फंक्शन बनता हुआ है, लेट से अगर integration one upon one plus x, one plus x लिखा हुआ है तो वो लॉग में आएगा, जाहिर सी बात है। तो लोग ये लोग, अ, लॉग की स्पेसिफिक वैल्यू भी आपसे पूछ सकते हैं कि लॉग टू की वैल्यू बताओ, लॉग थ्री की बताओ। तो आप जो सिम्पसन से सॉल्व करोगे उसे जो भी आंसर आएगा और जो आप ट्वेल्थ वाले तरीके से इंटीग्रेट करोगे जो वो आंसर आएगा, दोनों को इक्वलाइज कर लेंगे और अपने मन से एक्स की वैल्यू रख करके हमारा आंसर आ ही जाएगा, ठीक है। जैसे इसमें पाई बाई फोर आया था तो फोर को हमने उधर ट्रांसफ़र कर दिया था, है ना, फोर को उधर ट्रांसफ़र किया तो हमारा पाई की वैल्यू आ गई। अगर वो कहते हैं कि पाई बाई टू की वैल्यू बताओ, तो फोर को ट्रांसफ़र ना करके सिर्फ टू को ट्रांसफ़र करते, टू को वहीं रहने देते। बात क्लियर हो रही ना? तो कुछ इस तरीके से ये लोग क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछ सकते हैं, so no need to worry, वो अपने आप बन जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, यहाँ पे क्या बोला है कि इसे इवेल्युएट करना है, ठीक है, यूजिंग फोर इंटरवल्स। अब ये एक बात समझिए, फोर तो बोल दिया, ऐसे तो कुछ बोला नहीं है कि सिम्पसन वन थर्ड है, सिम, Simpson's 3/8 है, वेडल्स है या फिर ट्रेपेजॉइडल है। लेकिन जब भी हम लोग को बोला जाता है कि इतने इंटरवल्स या उतने इंटरवल्स, जब भी इवन नंबर ऑफ इंटरवल्स पे बोला जाता है, even number, number of intervals पे ब्रेक करने को बोले आपसे, तो हम लोग हमेशा आ, मतलब उस केस में जैसे दो है, चार है, छः में, आठ में, तो हम लोग को वन थर्ड यूज़ करना चाहिए। लेकिन अगर मान लेते हैं थ्री का मल्टीपल है, मतलब इंटरवल को हमें किसमें बोला जाए, मल्टीपल ऑफ थ्री, जैसे थ्री में ब्रेक करने को बोले, सिक्स में ब्रेक करने को बोले, नाइन में ब्रेक करने को बोले, तो उस समय हमको क्या करना चाहिए, मल्टीपल ऑफ थ्री अगर है तो हमें यूज़ करना चाहिए थ्री एट्थ रूल, ठीक। अब अब आप कहेंगे सर ऐसा है, इवन नंबर आपने ऊपर लिखा है और नीचे थ्री का मल्टीपल, तो थ्री का मल्टीपल तो सिक्स भी होता है और वो इवन भी है, तो उसमें आप जो भी चाहे लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर हम आप, आपसे कहें टू और फोर, टू इंटरवल या फोर इंटरवल में ब्रेक करना हो तो तो इवन हुआ, थ्री का मल्टीपल तो है नहीं, तो उसमें तो वन थर्ड ही होगा, है कि नहीं। तो ये बात समझने वाली है। टेन अगर बोल दे तो टेन इवन है, थ्री का मल्टीपल नहीं है, तो वो पक्का इसी से वन थर्ड से ही होगा। जो जो बीच में क्रैश कॉमन कर रहे हैं उन उनको आप किसी से भी लगा सकते हैं, ठीक है। बात समझ आ रही? कुछ स्पेशलाइजेशन होता है किसी किसी चीज़ का, तो उसको इस हिसाब से लगाया जाता है। ये क्लियर है बात? चलिए इसको कर लेते हैं। यानी ये क्वेश्चन किससे लगेगा, फोर इंटरवल बोला है तो ये वन थर्ड से लगेगा। तो देखिए अगर इसने बोला है कि इंटरवल को हमें फोर इक्वल पार्ट्स में, फोर इंटरवल में ब्रेक करना है, छोटे छोटे इंटरवल में, तो हम क्या करेंगे? तो कोई बात नहीं है। देखिए अगर हमारा x की वैल्यूज़, अगर हम पहले ऐसे लिखें, एफ एक्स कितना है हमारा, एफ एक्स हमारा आ गया e to the power minus one by two x, ठीक। और हमारी x की वैल्यूज़ क्या होगी, x की सबसे पहली वैल्यू हमारी वन से स्टार्ट हो रही है। उसके बाद आप क्या करेंगे, फोर इंटरवल्स पे वन से टू तक जा रहे हैं, फोर इंटरवल ब्रेक करेंगे तो कितना आपको ऐड करना पड़ेगा, one by four, one by four, one by four add करते चले जाइए, आपका आंसर आ जाएगा। तो भाई वन में वन बाई फोर यानी zero point two five add करोगे तो क्या बनेगा, सिंपल सा वन पॉइंट टू फाइव हो जाएगा, है ना। फिर वन बाई फोर यानी ज़ीरो पॉइंट टू फाइव आप ऐड करोगे तो बन जाएगा वन पॉइंट फाइव, फिर ऐड करोगे वन पॉइंट सेवन फाइव बन जाएगा, और फिर ऐड करोगे तो बन जाएगा टू। चलेगी बात? तो ये इतने पार्ट्स में ब्रेक हो गया, ठीक है। यहाँ पे एच की वैल्यू कितनी है, एच की वैल्यू वही वन बाई फोर है, जो यहाँ बोलता वही होता है। अब इसके लिए भी हम लोग क्या बना लें, एक टेबल बना लें। तो ये सारी की सारी एक्स की वैल्यू आ गई। आपका एफ एक्स कितना था, e to the power minus one by two x. अब मेरी बात ध्यान से बताइए, आप जब एक्स की वैल्यू वन रखेंगे यहाँ पे, वन कितना होगा भाई, यहाँ पे जैसे वन रखेंगे तो वन बाई टू ही होगा एक तरीके से। इसको आप लिख सकते हो one upon e power one by two, यानी one upon under root e. E की वैल्यू रखनी है, साथ ही साथ स्क्वायर स्क्वायर रूट भी लेना है। चलो ये भी हो जाएगा, लेकिन कैसे होगा वो वो भी दिक्कत ही है। साइंटिफिक कैलकुलेटर का यूज़ करना पड़ेगा। अच्छा ये तो फिर भी देखने में ठीक लग रहा है, जब आप वन पॉइंट टू फाइव रखोगे तब क्या होगा, तो याद रखिएगा साइंटिफिक कैलकुलेटर की बहुत ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। यहाँ पे आप वहाँ पे मिलेगी, वहाँ पे आपको ले जाने को मिलना चाहिए, ठीक है। अच्छा देखिए जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा क्या, zero point six zero six five, और आगे बढ़े वन पॉइंट टू फाइव से तो zero point five three five two, one point five रखेंगे तो zero point four seven two three, उसके बाद आपका zero point four one six eight, two रखेंगे तो zero point three six, zero point three six seven eight, ठीक है। अब लगा लीजिए अपना फॉर्मूला, है ना, zero to two e to the power minus half x d x is equal to h by three तो होता ही उसमें, आपको पता है, और पहला और आखिरी बाई फोर तक ये ब्रेक हुआ है, उसके बाद फोर के मल्टीपल में ऑड और सिम्पसन वन थर्ड में ये होता है ना, फोर के मल्टीपल में ऑड और टू के मल्टीपल में इवन, जितने हो सब लिख दीजिए और सबकी वैल्यू पुट करनी है और आंसर ले लेना है। तो ये आपको सॉल्व करना है यहाँ पे रख के, आंसर मैं डायरेक्टली पुट कर रहा हूँ zero point four double seven three zero two, ठीक है। जैसे बताया बिल्कुल वैसे ही करना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। देखिए इस वीडियो में इतना ही रख रहा हूँ, तबीयत थोड़ी ख़राब सी लग रही है। अगली वीडियो में इसके एक दो और इम्पॉर्टेंट एक पॉइंट्स हैं, ठीक है, लेजेंडरी से रिलेटेड है, लेजेंडरी गॉस से रिलेटेड है, एक और मेथड है, दो मेथड्स हैं, उनके दो दो टाइप के क्वेश्चन होंगे।
प्रियर जो पहले पढ़ा हम लोगों ने उसके जो भी बनते हैं क्वेश्चन वो आपके सामने रख दिए गए हैं, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बनते हैं, जैसे कि बताया गया कि इवन नंबर ऑफ़ टर्म्स होगा तो 1/3 यूज़ करेंगे, 3 का मल्टीपल होगा तो 3/8 यूज़ करेंगे। ऐसे जितने भी क्वेश्चन हैं 3-4 लगा लीजिएगा कम से कम अलग-अलग टाइप के, जिससे आपको एक समझ डेवलप हो जाए। ठीक है, चैप्टर ख़त्म होने में ज़्यादा टाइम नहीं है और बुक ख़त्म होने में ज़्यादा टाइम नहीं है। ये बुक जल्दी ही कवर हो जाएगी, मेरे ख्याल से कल से परसों में ये बुक कवर हो जाएगी आपकी न्यूमेरिकल एनालिसिस पूरी की पूरी। mcq का दौर स्टार्ट हो रहा है, बस एक दो दिन में स्टार्ट कर दूंगा mcq भी। कॉम्प्लेक्स उधर ख़त्म ही हो गई है, एक चैप्टर बचा उसका। ठीक है, इधर मैट्रिक स्पेस आज शाम में वीडियो पड़ेगा आपका, एक चैप्टर उसमें भी निपटा दिया जाएगा। चैप्टर नंबर 3 मैट्रिक स्पेस का आज ही के आज ही ख़त्म हो जाएगा, ज़्यादा बड़ा नहीं है, एक वीडियो में कवर हो जाएगा। I think almost 40 minutes में, 40 टू 45 मिनट्स में चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। 3 चैप्टर उसके भी हो जाएंगे, लगभग आधी बुक वो भी कवर हो जाएगी आज ही। जैसे ये कवर हो रहा है न्यूमेरिकल, वैसे ऑपरेशन रिसर्च साथ में स्टार्ट हो जाएगी और एक दो दिन में जब ऑपरेशन रिसर्च थोड़ा आगे बढ़ेगा, मैट्रिक स्पेस लगभग कवर होने वाली होगी और फिर हमारी ऑपरेशन रिसर्च केवल रह जाएगी और साथ ही साथ mcq का दौर शुरू। mcq मेरे ख्याल से लगभग बीस या इक्कीस तारीख के आसपास एकदम फुल फॉर्म में शुरू हो जाएगी। फोर्थ सेमेस्टर का भी स्टार्ट हो जाएगा आपका, तो सिक्स सेमेस्टर का तो हो ही रहा है। फोर्थ सेमेस्टर के लिए अभी कुछ वीडियोस और भी हैं जो इनके mcq एग्जामिनेशन में हेल्प करेंगे और भी MCQs उनको दिए जाएंगे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके अपने प्यारे से चैनल mathvath पर रुपेश मिश्रा के साथ। Thank you.